नमस्ते दोस्तों, मेरे किचन की दुनिया Desi Flavours by Arushi में आपका स्वागत है। कहीं भी पूजा पाठ होता है तो भोग खिलाया जाता है, भोग में खिचड़ी खिलाया जाता है और खिचड़ी के साथ एक सब्जी खिलाया जाता है जो कि बहुत टेस्टी लगता है। तो आज मैं उसी सब्जी की रेसिपी लेके आई हूँ जिसके लिए हमें चाहिए ये। इसको बनाने के लिए हमें ढेर सारा वेजिटेबल्स चाहिए। तो यहाँ पे मेरे पास कुम्हड़ा, पटल, आलू, टमाटर ये सब था। आप चाहे तो गाजर, बीन्स, पपीता सब भी ऐड कर सकते हैं। तो दूसरी तरफ हमें क्या करना है, जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो हमें वेजिटेबल्स को फ्राई करके निकाल लेना है। यहाँ पे मैंने पहले क्या किया है, पटल को फ्राई करके निकाल लिया है। आपने देखा ही होगा उसमें कोई भी सब्जी होती है वो अलग से फ्राई किया हुआ रहता है। तो यहाँ पे मैंने इसको निकाल दिया है। और इस सब्जी में साग तो मस्ट है, तो इसीलिए यहाँ पे मैंने चौलाई साग लिया है। आपके पास अगर कोई भी साग हो, जैसे कि पोई साग हो, कुम्हड़ा, पालक, जो भी हो, किसी चीज़ का भी साग हो, आप इसमें डाल सकते हैं। तो दूसरी तरफ फिर से हमें क्या करना है, तेल गरम करना है, उसमें पाँच फोरन हरी मिर्च का फोरन दे के हमें सबसे पहले आलू को फ्राई करना है। आलू के साथ हम साग के डंठल को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के डाल देंगे, क्योंकि साग के साथ इसको हमें नहीं डालना है। हमें क्या करना है, डंठल को पहले इसके साथ डाल के इसको अच्छे से फ्राई कर लेना है। अब चलिए इसको हम थोड़ी देर तक फ्राई होने देते हैं। जब ये थोड़ी देर तक फ्राई हो जाएगा तब इसमें हम क्या करेंगे, कुम्हड़ा ऐड करेंगे, क्योंकि कुम्हड़ा को भी हमने बड़े-बड़े साइज में काटा है, तो इसलिए कुम्हड़ा को भी हम इसी वक्त ऐड करके इसको थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे। इस सब्जी में एक मसाला यूज होता है, कौन सा मसाला, चलिए मैं वो भी बता देती हूँ। ये बिना लहसुन प्याज की सब्जी बनती है, तो इसके लिए जो मसाला चाहिए सिर्फ दो ही चीज़ हमें चाहिए। क्या, चलिए देख लीजिए। हमें चाहिए थोड़ा सा जीरा, तो यहाँ पे मैंने जीरा ले ली और साथ में एक बड़े साइज़ का अदरक का टुकड़ा। बस मसाले में हमें यही डालना है, इसके अलावा इसमें कोई मसाले नहीं लगते हैं। ये देखिए कुमड़ा, आलू और डंठल अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमने पटल फ्राई करके रखा था उसको डाल देंगे। उसको डालने के साथ साथ हम मसालों को भी डाल देंगे जो मसाले हमने पीस के तैयार किए हैं। तो ये रहा, मैंने अदरक और जीरा का पेस्ट भी डाल दिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इस तरीके से मिला लेंगे ताकि ये अच्छे से सब्जी के साथ मिक्स हो जाए। अब इसमें हमें क्या डालना है, चलिए देख लीजिए। इसमें हम क्या करेंगे, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हल्दी ले लेंगे। बस यही मसाले इसमें यूज होते हैं और इसी प्रोसेस से ये सब्जी बनाई जाती है जो कि सभी को बहुत पसंद आती है। ये Bhog Wali Sabzi तो आप घर में ज़रूर से बनाइएगा। तो ये देखिए सभी को डालने के बाद से हम क्या करेंगे, इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें इसमें साग को डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने साग को डाल दिया है। साग को डालने के बाद से आप फ्लेम को कम करके इसको पकाएंगे। साग से जो पानी निकलेगा इसी से ये सब्जी पक जाएगी, क्योंकि इसमें पानी यूज नहीं होता और ये सब्जी क्या होती है, सूखी सूखी बनती है। यहाँ पे हमें साग को डाल देने के बाद से हमें क्या करना है, साग को अच्छे से सब्जी के साथ मिक्स कर लेना है। और मिक्स कर लेने के बाद इसको हम ढक के दो मिनट तक छोड़ देंगे। लो फ्लेम पे ही छोड़ेंगे ताकि साग अच्छे से पक जाए और सब्जी भी अच्छे से पक जाए। दो मिनट पूरे हो जाने के बाद से ये देखिए हमें इसको खोल के देख लेना है।
साग और सब्जी सभी अच्छे से पकने लगे हैं। अब इसमें हमें क्या करना है, एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने पहले से ही टमाटर को काट के रखा है। टमाटर डाल देने के बाद से सब्जी को हमें ऐसे ही खुले में थोड़ी देर तक पकाना है, लगभग दो से तीन मिनट तक पकाना है, ताकि टमाटर भी है जो अच्छे से इसके साथ पक जाए। तो ये सब्जी इसी प्रोसेस से बनाइएगा। ये देखिए टमाटर भी पक चुका है। चलिए इसको हम अच्छे से तैयार कर लेते हैं। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। Bhog Wali Sabzi सभी को बहुत पसंद आती है और खिचड़ी के साथ तो ये खासकर ज़्यादा ही अच्छा लगता है। तो आप भी इसी प्रोसेस से ये Bhog Wali Sabzi बनाइएगा। लास्ट में उतारने से पहले इसमें हल्का सा चीनी डाल दीजिएगा। अगर चीनी ना पसंद हो आप इसको स्किप कर सकते हैं, लेकिन चीनी डालने से क्या होता है, इसका टेस्ट और अच्छा लगने लगता है। तो आप चीनी डाल सकते हैं। तो ये रहा सब्जी बन के तैयार हो चुका है, एकदम पानी भी सूख गया है, एकदम डिलीशियस सा दिख भी रहा है। चलिए इसको गर्मा गर्म हम सर्व कर लेते हैं। तो अगर ये Bhog Wali Sabzi आपको अच्छी लगी हो तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। पूजा पाठ हो तो आराम से ये सब्जी बना सकते हैं, सभी को बहुत पसंद आएगा और घर में जितने भी वेजिटेबल्स हैं उसको डाल कर बना सकते हैं। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।